india की फास्टेस्ट ट्रेन है Vande Bharat एक्सप्रेस, जो एक सौ अस्सी किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड से दौड़ सकती हैं। मॉडर्न, कंफर्टेबल और रिलायबल होने के साथ ये आज देश के इक्यावन रूट्स को सर्व करती हैं। जापानीज और यूरोपियन हाई स्पीड ट्रेन से इंस्पिरेशन लेके इनमें लाइट वेट डिजाइन और एरोडायनामिक फीचर्स का इस्तेमाल किया गया है, जिससे ये इतनी फास्ट दौड़ पाती हैं सेम पुराने ट्रैक्स पर ही। वैसे तो इसकी टॉप स्पीड एक सौ अस्सी किलोमीटर पर आवर है, मगर मैक्सिमम स्पीड एक सौ साठ किलोमीटर पर आवर ही रखी गई है कुछ सेक्शंस में वो भी, और एवरेज स्पीड है तिरासी किलोमीटर पर आवर। दो हज़ार उन्नीस में पहली Vande Bharat चली थी न्यू delhi से वाराणसी के बीच। पॉपुलर रूट्स में सोलह कोचेस वाली ट्रेन चलती हैं, जिसमें टोटल एक हज़ार एक सौ अट्ठाईस पैसेंजर्स ट्रैवल कर सकते हैं। छह हज़ार हॉर्स पावर की कंबाइंड पावर पूरी ट्रेन में डिस्ट्रीब्यूट होती है। स्पेशल लोकोमोटिव की जरूरत नहीं है ट्रेन चलाने के लिए। एक सौ बीस करोड़ रुपए लगते हैं पूरी ट्रेन बनाने में, जो integral coach factory I C F बनाती है चेन्नई में। व्हाइट, ब्लू और सैफरन कलर्स में देखने को मिलती है ये ट्रेन। अभी टोटल बयासी Vande Bharat train sets operation में है और फ्यूचर में ये नंबर हजार से भी ऊपर करने का प्लान है। इसके अलावा और तेज ट्रेन भी बनाई जाएंगी जो indian railways को बेहतर दिशा की ओर ले जाएंगी, मगर इसको डेवलप करना और indian railways का सफर यहाँ तक अपने आप में एक इंटरेस्टिंग कहानी है। आज से एक सौ सत्तासी इयर्स पहले अठारह सौ सैंतीस में railways की शुरुआत हुई थी रेड हिल्स railway के रूप में। इसे कंस्ट्रक्शन मटेरियल को ट्रांसपोर्ट करने के लिए बनाया गया था मैड्रास रीजन में। पहली passenger ट्रेन की बात करें तो वो सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरेपन को चली थी bombay के बोरीबंदर station से थाने तक। चार सौ लोगों ने इसमें ट्रैवल किया चौंतीस किलोमीटर के डिस्टेंस के लिए। तब bombay गवर्नमेंट के चीफ इंजीनियर जॉर्ज क्लार्क ने इस railway लाइन का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस किया था ब्रिटेन में इसके बेनिफिट्स देखते हुए। Great Indian Peninsula Railway Company ने इसे बनाया। चौदह कैरेजेस की पहली ट्रेन चली थी तीन स्टीम लोकोमोटिव्स के साथ, जिनको नाम दिया गया साहिब, सिंध और सुल्तान। ईस्ट india में पहली ट्रेन अगले साल अठारह सौ चौवन में चली थी हावड़ा से हुगली के बीच, जिसका route East Indian Railway Company ने बनाया था। अठारह सौ पचास में जब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपनी कैपिटल कैलकाटा से शिमला शिफ्ट करने का डिसाइड किया सिर्फ समर मंथ्स के लिए, तो गवर्नमेंट वर्कर्स और उनकी फैमिलीज को ट्रैवल करना पड़ता वहां हर साल। इसीलिए ईस्ट india कंपनी ने अठारह सौ पचपन में एक ट्रेन सर्विस इनॉग्रेट की हावड़ा से delhi तक, जिसको नाम दिया गया East Indian Railway Mail. अठारह सौ इक्यानवे में अंबाला कालका रूट बनने के बाद इस ट्रेन को कालका तक एक्सटेंड कर दिया गया, जिसको बाद में कालका मेल से जाना जाने लगा। उन्नीस सौ तीन में शिमला तक टॉय ट्रेन बनने से अब पैसेंजर्स हावड़ा से शिमला तक जा सकते थे, बस कालका में चेंज करनी पड़ती ट्रेन। इसके अलावा Great Indian Peninsula Railway Company ने एक लग्जूरियस ट्रेन सर्विस शुरू की bombay पूना मेल नाम से। इसने अपनी पहली जर्नी अठारह सौ तिरसठ में पूरी की दोनों शहरों के बीच। इसमें सात कोचेस थे, जिसमें तीन क्लासेस थी और एक रेस्टोरेंट कार भी थी। टोटल चार सौ पैंसठ पैसेंजर्स को कैरी कर सकती थी ये। काफी पॉपुलर रूट है जो आज भी चलता है। उन्नीस सौ चौहत्तर में इसका नाम बदलकर महालक्ष्मी एक्सप्रेस कर दिया गया। पंजाब मेल एक और पॉपुलर सर्विस है जो अठारह सौ नवासी में शुरू हुई थी। ये bombay से लेकर पेशावर तक जाती थी ढाई हजार किलोमीटर और सैंतालीस घंटे में। छियानवे पैसेंजर्स को भी कैरी कर सकती थी, जिसमें बेसिक फैसिलिटीज भी मौजूद थे। ये मोस्टली जी I P tracks पर ही चलती थी। बीच में इटारसी, आगरा, delhi, अमृतसर और लाहौर से होते हुए। अर्ली नाइनटीन हंड्रेड्स में रूट चेंज हुए और कुछ साल के लिए इसे बंद भी कर दिया गया था, मगर ये अभी भी ऑपरेशनल है, जो अब mumbai से पंजाब के फिरोजपुर तक चलती है। फ्रंटियर मेल एक और सर्विस है जो नाइनटीन ट्वेंटी एट में शुरू हुई थी bombay के बैलर्ड पियर मोल station से पेशावर तक, लेकिन ये ज्यादा डायरेक्ट रूट लेती थी पंजाब मेल के कंपैरिजन में। ब्रिटिश मीडिया के अकॉर्डिंग ये उस टाइम की सबसे पॉपुलर ट्रेन थी और सब कॉन्टिनेंट की फास्टेस्ट ट्रेन भी थी पांच कोचेस के साथ। बीच में बड़ौदा, रतलाम, मथुरा, delhi, लाहौर और रावलपिंडी से होते हुए जाती थी, लेकिन इंडिपेंडेंस के बाद से ये अमृतसर तक ही चलती है। नाइनटीन नाइंटी सिक्स में इसका नाम बदलकर गोल्डन टेम्पल मेल रख दिया गया। नाइनटीन ट्वेंटी एट में एक और इम्पोर्टेंट सर्विस शुरू हुई थी ग्रैंड ट्रंक एक्सप्रेस नाम से। तब ये पेशावर से मैंगलोर तक चलती थी लगभग चार हज़ार किलोमीटर और एक सौ चार घंटे में। उस टाइम में ये सबसे लंबा डिस्टेंस था किसी भी ट्रेन सर्विस का। अगले एक दो सालों में इसके रूट में चेंजेस देखने को मिले और फाइनली नाइनटीन थर्टी में इसे delhi से मैड्रास के बीच चलाया जाने लगा, जो कि अभी भी इसका रूट है। आज ये दो हज़ार एक सौ अस्सी किलोमीटर कवर करती है पैंतीस घंटे में। ये कहा जाता है कि काफी समय के लिए साउथ और नॉर्थ india के बीच सिर्फ एक ही लिंक था और वो था ग्रैंड ट्रंक एक्सप्रेस। इन सालों में india का टोटल rail network पचास हजार किलोमीटर क्रॉस कर चुका था। network ग्रोथ पर हमारी डिटेल वीडियो देखने के लिए आई बटन पर क्लिक करें। जब पार्टीशन हुआ, देश का rail network भी दो हिस्सों में बंट गया। वेस्ट में पंजाब और राजस्थान से होते हुए रूट्स कट गए और ईस्ट में बंगाल वाले रूट्स। इससे असम मेनलैंड से डिस्कनेक्ट हो गया था, जिसके लिए एक लिंक बनाया गया सिलीगुड़ी से। इंडिपेंडेंस के बाद जो पहला काम indian गवर्नमेंट ने किया रेलवेज के लिए वो था उसका ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर डिसाइड करना, इसलिए इसे अलग अलग जोन्स में बांटा गया। छह रीजनल जोन्स थे तब, जो आज बढ़कर सत्रह हो चुके हैं। इनको रीजन के हिसाब से बांटा गया, जिसके हर जोन में दो हज़ार से सात हज़ार किलोमीटर की लेंथ आती है। जब railway कंपनीज ऑपरेट कर रही थी इंडिपेंडेंस से पहले तो रूट्स को वो खुद ही मैनेज करती थी, मगर नाइनटीन फोर्टीज में जब सारा railway network गवर्नमेंट ने टेक ओवर कर लिया, तब से इसे जोन्स में डिवाइड करके मैनेज किया जाने लगा। हर जोन को एक सेमी ऑटोनोमस एंटिटी की तरह ऑपरेट किया जाता है, जिसके हेड उधर के जनरल मैनेजर होते हैं। इनको आगे सब डिवाइड भी किया जाता है डिविजन्स में, जिसको हेड करते हैं डिविजनल railway मैनेजर्स। ट्रेन के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट की बात करें तो वो है लोकोमोटिव, जो कि पावर प्रोवाइड करता है पूरी ट्रेन को। लोकोमोटिव से पहले फिफ्टीन फिफ्टी में वैगनवेज या ट्रैम्स चलती थी, जिनमें हॉर्सेस का इस्तेमाल किया जाता था उन्हें चलाने के लिए। कई बार तो लोग पुल करते थे पूरी वैगन को। ये दोनों प्री इंडस्ट्रियल मोड थे, काफी स्लो और महंगे भी। जब इंटरसिटी rail आई तब उसमें स्टीम इंजन का इस्तेमाल किया गया। ये काम करने के लिए पानी को उबाल कर भाप बनाता है, जो फैल कर एक पिस्टन या टर्बाइन को धक्का देता है। इससे थर्मल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में बदल दिया जाता है, जिससे ट्रेन चलने लगती है। बॉयलर में मौजूद पानी को कोल, वुड या ऑयल से हीट किया जाता है। यही स्टीम इंजन एक बहुत बड़ा कारण है दुनिया भर में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के पीछे। हर मशीन और इंडस्ट्री में इस प्रोसेस का इस्तेमाल किया जाने लगा, जिससे प्रोडक्शन काफी बढ़ गई और दाम गिर गए कई सारे प्रोडक्ट्स के। जब भाप अपना काम कर लेती है तो इसे एक कंडेंसर में भेज दिया जाता है, जहां ठंडी होकर फिर पानी में बदल जाती है। पहला full scale working railway locomotive Richard Trevithick ने अठारह सौ दो में बनाया था, जो कुछ ऐसा दिखता था।
ट्रेविथिक बचपन में विलियम मर्डॉक के पड़ोसी थे, जिन्होंने ऑसिलेटिंग स्टीम इंजन बनाया था, जिससे ट्रेविथिक को इंस्पिरेशन मिला। हालांकि उनके इंजन को ज़्यादा कमर्शियल सक्सेस नहीं मिल पाया, लेकिन इसकी वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट इनोवेशंस देखने को मिले, जैसे कि हाई प्रेशर स्टीम का इस्तेमाल करना, जिससे इंजन का वेट कम किया जा सकता है और एफिशिएंसी बढ़ाई जा सकती है। ऐसे एक लोकोमोटिव को अठारह सौ बारह में मैथ्यू मरी ने बनाया था, ट्रेविथिक की सिंगल सिलेंडर के बजाय ट्विन सिलेंडर का इस्तेमाल करके, जो कि पहला कमर्शियली सक्सेसफुल लोकोमोटिव बन गया सेलामांका नाम से। india में रेलवेज आई तो उसमें स्टीम लोकोमोटिव्स यूज की जाने लगी, जो इंग्लैंड से इंपोर्ट होती थी तब। वर्ल्ड वॉर टू तक यही सबसे कॉमन लोकोमोटिव्स थी दुनिया भर में, लेकिन जब इनोवेशंस देखने को मिली इंटरनल कंबशन इंजन में, तो उसे railway के लिए भी इस्तेमाल करना पॉसिबल हो पाया। पहला working model William Dent Priestman ने बनाया था अठारह सौ चौरानवे में। इंटरनल कंबशन लोकोमोटिव में फॉसिल फ्यूल्स जैसे ऑयल, कोल या पेट्रोल का इस्तेमाल होता है, जिसे बर्न करके जो फोर्स प्रोड्यूस होता है उससे पिस्टन्स को मूव करते हैं। इससे केमिकल एनर्जी मैकेनिकल में कन्वर्ट हो जाती है पावर जनरेट करते हुए। वैसे तो इनमें पेट्रोल या केरोसिन का इस्तेमाल होता है काफी, लेकिन फ्यूल एफिशिएंसी कम देखने को मिलती है। इसीलिए एक जर्मन इन्वेंटर रूडोल्फ डीजल को एक आइडिया आया इसको इंप्रूव करने का, और उन्होंने पेट्रोल या केरोसिन के बजाय एक डिफरेंट टाइप का फ्यूल यूज किया, जिसे बाद में उनके नाम पर ही रखा गया डीजल। इतना ही नहीं, उन्होंने इंजन का डिजाइन भी थोड़ा चेंज किया, जिसमें फ्यूल इंजेक्ट होने का टाइम कंप्रेशन के टाइम पे मैच करता है, जिससे वो मैक्सिमम एफिशिएंसी से कंबस्ट हो। उस इंजन का नाम भी उन पर रखा गया डीजल इंजन। india में पहली बार जो डीजल लोकोमोटिव यूज हुआ था वो था डब्ल्यू डी एम वन, जो कि एल्को यानी अमेरिकन लोकोमोटिव कंपनी से इंपोर्ट किया गया था। ये एक broad gauge diesel powered mixed load engine था, यानी दोनों passenger और फ्रेट के लिए। डब्ल्यू डी एम वन पचास साल से ऑपरेट कर रहा था, तो उसे फेज आउट कर दिया गया बेहतर लोकोमोटिव्स के लिए। बढ़ते passenger लोड और लंबे डिस्टेंसेस को हैंडल करने की उसमें कैपेसिटी नहीं थी। वैसे तो डीजल लोकोमोटिव्स मेनली तीन टाइप्स के होते हैं, मैकेनिकल, हाइड्रोलिक और इलेक्ट्रिक। डीजल मैकेनिकल लोकोमोटिव्स में engine directly mechanical transmission system से जुड़ा होता है, यानी इंजन की पावर गियर्स और शाफ्ट के थ्रू व्हील्स तक पहुंचती है सीधा। डीजल हाइड्रोलिक लोकोमोटिव्स में हाइड्रोलिक सिस्टम इस्तेमाल होता है पावर ट्रांसमिशन में। इंजन हाइड्रोलिक पंप में हाई प्रेशर जनरेट करता है, जिससे व्हील्स को घुमाया जा सकता है। ये भारी लोड हैंडल कर सकता है मैकेनिकल के कंपैरिजन में, जैसे लंबी फ्रेट ट्रेन्स। ज्यादा स्मूथ और कंट्रोलेबल पावर मिलती है, लेकिन इसीलिए ज्यादा मेंटेनेंस की जरूरत भी पड़ती है इसमें। डीजल इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स में दोनों डीजल और इलेक्ट्रिक पावर सिस्टम्स को कंबाइन कर दिया जाता है। इंजन एक इलेक्ट्रिक जनरेटर को चलाता है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए, जिससे जुड़े मोटर्स व्हील्स को डायरेक्टली पावर दे सकते हैं। ये सबसे ज्यादा वर्सेटाइल इंजन्स होते हैं और काफी हैवी फ्रेट ट्रेन से लेकर हाई स्पीड passenger ट्रेन को आसानी से हैंडल कर सकते हैं। ज्यादा एफिशिएंट और रिलायबल लोकोमोटिव्स हैं, जिनको डेवलप करने में थोड़ा ज्यादा खर्चा जरूर हो जाता है, लेकिन अपनी एफिशिएंसी और कम मेंटेनेंस से ये एक प्रेफर्ड चॉइस बन गए। डीजल लोकोमोटिव का काफ़ी कंट्रीब्यूशन रहा है रेलवेज में, लेकिन आगे चलकर इसे धीरे धीरे फेज आउट किया जाने लगा फुली इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स के फेवर में। इनकी परफॉर्मेंस और रिलायबिलिटी डीजल ट्रेन से भी बेहतर होती है, ज़्यादा एफिशिएंट, एनवायरमेंटली फ्रेंडली और कम मेंटेनेंस कॉस्ट की वजह से। इनमें ओवरहेड वायर या थर्ड rail की मदद से पावर मिलती है और अंदर मौजूद इलेक्ट्रिक मोटर्स इस इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल में कन्वर्ट कर देते हैं व्हील्स को घुमाते हुए। वैसे तो पहली बार इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का आइडिया डीजल से भी पहले आ गया था, लेकिन काफी साल लगे वाइड स्प्रेड अडॉप्शन में। अठारह सौ सैंतीस में एक स्कॉटिश इंजीनियर रॉबर्ट डेविडसन ने इसका पहला प्रोटोटाइप बनाया। लेड एसिड बैटरी से पावर किया गया इसे और Royal Scottish Society of Arts exhibition में शोकेस भी किया गया। लेकिन इसकी स्पीड और पावर लिमिटेड थी और बैटरीज भी इतनी एडवांस नहीं थी उस समय, इसलिए ये इतना सक्सेसफुल नहीं हो पाया। इसके बयालीस साल बाद अठारह सौ उन्यासी में पहली बार इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का कमर्शियल यूज बर्लिन जर्मनी में देखने को मिला। वर्नर वॉन सीमेंस ने एक छोटा इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव बनाया था जो डेढ़ सौ वोल्ट डी सी पर चलता था। इससे इलेक्ट्रिक टेक्नोलॉजी का पोटेंशियल दिखने लगा लोगों को, जिससे rail ट्रांसपोर्ट में भी इलेक्ट्रिफिकेशन का रास्ता खुला। इन्हीं की कंपनी है जो आज सीमेंस नाम से जानी जाती है, जो इलेक्ट्रिक ट्रेन्स, एलिवेटर्स वगैरह प्रोड्यूस करती है। अगर हम india में सबसे पहली इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव की बात करें तो वो है डब्ल्यू सी पी वन, जो कि नाइनटीन ट्वेंटी एट में Swiss locomotives and machine works के द्वारा डेवलप की गई थी indian railways के लिए। ये broad gauge direct current passenger traffic की फर्स्ट जनरेशन वाली लोकोमोटिव थी, इसलिए डब्ल्यू सी पी वन। इसने पचास साल तक passenger ट्रेन्स को सर्व किया नाइनटीन एटी में डिसकंटिन्यू होने से पहले। india में इलेक्ट्रिक ट्रेन पहली बार नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में इंट्रोड्यूस हुई थी victoria terminus, आज के csmt से कुर्ला हार्बर के बीच। ये one point five kilo volt D C line थी, सोलह किलोमीटर लंबी। नाइनटीन फोर्टी सेवन में पार्टीशन के बाद देश में टोटल railway रूट लेंथ था fifty three thousand five hundred kilometre, जिसमें से सिर्फ three hundred eighty eight kilometre track length electrified थी। इसके बाद कई लाइंस को इलेक्ट्रीफाई किया जाने लगा, लेकिन मेजर स्टेप्स इसकी तरफ उठाए गए थे नाइनटीन एटीज़ में, क्योंकि उससे पहले मोस्टली डीजल ट्रेन ही चलती थी सस्ते होने की वजह से, और ए सी टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप नहीं थी। आज देश में sixty eight thousand four hundred kilometre की रूट लेंथ है, जिसमें से sixty three thousand four hundred electrified है, यानी टोटल लेंथ का इक्यानवे परसेंट। ट्रेन सर्विसेज की बात करें तो देश में हर रोज तेरह हज़ार से ज़्यादा ट्रेन चलती हैं। इन्हें पांच डिजिट नंबर से डिनोट किया जाता है और कुछ स्पेशल ट्रेन्स जैसे एक्सप्रेस और लग्जरी ट्रेन्स भी चलाई जाती हैं। टाइम के साथ साथ ट्रेन्स में काफ़ी चेंजेस आए हैं। पहले जहां ट्रेन्स में सिर्फ फैंस होते थे और ज़्यादा सर्विसेज नहीं दी जाती थी, वहीं आज ए सी ट्रेन्स बहुत कॉमन है जिनमें स्नैक्स भी सर्व किए जाते हैं। एक्सप्रेस ट्रेन्स की हाई प्रायोरिटी होती है इंटरसेक्शंस और रूट पर, और ये देश की सबसे तेज ट्रेन्स में आती हैं। राजधानी एक्सप्रेस देश की पहली ऐसी एक्सप्रेस ट्रेन थी जो नाइनटीन सिक्सटी नाइन में लॉन्च हुई। इसे तब लॉन्च किया गया जब देश में हाई स्पीड rail ट्रैवल की जरूरत महसूस होने लगी। पहली बार न्यू delhi से हावड़ा station तक एक हज़ार चार सौ पचास किलोमीटर की दूरी को तय करते हुए राजधानी ने सिर्फ सत्रह घंटे में अपना सफर पूरा किया। ये स्पीड उस जमाने के लिए एक रिकॉर्ड थी। आज भी राजधानी एक्सप्रेस देश की सबसे तेज और लग्जरी ट्रेन्स में आती है। राजधानी एक्सप्रेस को इसका नाम राजधानी यानी कैपिटल सिटी से मिला है, क्योंकि ये delhi को देश के मुख्य शहरों से जोड़ती है जैसे mumbai, चेन्नई और बैंगलोर। इसमें A C first class, A C two tier और एसी थ्री टीयर्स हैं डिफरेंट प्राइस रेंज के साथ। आज पच्चीस रूट पर ये ऑपरेट करती है, जिसमें से सात में रिसेंटली तेजस कोचेस इस्तेमाल किए जाने लगे हैं। सबसे लंबा रूट है इसका delhi के हजरत निजामुद्दीन से केरला के तिरुवनंतपुरम तक। दो हज़ार आठ सौ चवालीस किलोमीटर लंबे इस रूट में उन्नीस station आते हैं और इकतालीस घंटे लगते हैं ट्रैवल करने में। शताब्दी एक्सप्रेस तेज स्पीड की ट्रेन सर्विस है जो इंपॉर्टेंट सिटीज को आपस में कनेक्ट करती है। ये डे ट्रेन्स होती हैं जो मोस्टली सेम डे में ही वापस अपने ओरिजिन station तक आ जाती हैं। नाइनटीन एटी एट में इसकी शुरुआत हुई थी न्यू delhi से झांसी junction तक, जब बेहतर passenger सर्विसेज की ज़रूरत महसूस होने लगी। आज ये इक्कीस रूट्स में चलती है, जिसमें से सबसे लंबा रूट है न्यू delhi से भोपाल हबीबगंज station तक, सात सौ नौ किलोमीटर लंबा और साढ़े आठ घंटे। एक सौ पचास किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम स्पीड है ट्रैक कंडीशंस के हिसाब से, और एवरेज स्पीड आती है सत्तर अस्सी किलोमीटर पर आवर की। इसके अलावा मासिस के लिए अफोर्डेबल रेट्स पर ट्रेन चलाने के प्लान्स बनने लगे। कुछ डिलेज के बाद दो हज़ार छह में गरीब रथ एक्सप्रेस ऐसी एक एसी ट्रेन बनी, इसमें ज़्यादा सर्विसेज नहीं प्रोवाइड की जाती रेट्स कम रखने के लिए। पहली ट्रेन सहरसा बिहार से अमृतसर पंजाब के बीच चली एक हज़ार सात सौ तेईस किलोमीटर। आज टोटल चौबीस गरीब रथ ट्रेन चल रही हैं, जिनकी मैक्सिमम स्पीड एक सौ तीस किलोमीटर पर आवर है और एवरेज स्पीड अस्सी किलोमीटर पर आवर। अफोर्डेबिलिटी की वजह से इसमें ओवरक्राउडिंग हो जाती है पीक डेज में, जिसकी वजह से मिसमैनेजमेंट देखने को मिलता है। इसके बाद indian railways ने मेजर मेट्रोपॉलिटन रीजन्स के बीच नॉन स्टॉप सर्विस स्टार्ट करने का डिसाइड किया ट्रैवल टाइम कम करने के लिए। इसलिए दो हज़ार नौ में डुरोंटो एक्सप्रेस स्टार्ट की गई सियालडा कोलकाता से न्यू delhi तक। तब ये फास्टेस्ट ट्रेन थी india में, लेकिन बाद में इसमें बीच में स्टॉप्स भी ऐड किए जाने लगे, नॉन स्टॉप नहीं रही फिर ये। आज टोटल चौबीस डुरोंटो ट्रेन चलती हैं, जिसमें लॉन्गेस्ट रूट है delhi के हजरत निजामुद्दीन से कोची के एर्नाकुलम junction तक। बाद में गतिमान और तेजस एक्सप्रेस लॉन्च की गई, जो डुरोंटो से भी तेज थी। पहली तेजस दो हज़ार सत्रह में mumbai के csmt से गोवा के करमाली station तक चली थी, पाँच सौ बावन किलोमीटर और साढ़े आठ घंटे में। इसे दो सौ किलोमीटर पर आवर की स्पीड के लिए डिजाइन किया गया है, लेकिन मैक्सिमम ऑपरेटिंग स्पीड एक सौ तीस किलोमीटर पर आवर है पुराने ट्रैक्स की वजह से। एवरेज स्पीड लेकिन सिर्फ पैंसठ किलोमीटर पर आवर ही हो पाती है। आज ये चार रूट्स में चलती हैं, mumbai से गोवा, चेन्नई से मदुरई, लखनऊ से delhi और अहमदाबाद से mumbai. मगर इसके अलावा सात राजधानी के रूट्स में इसके ट्रेन सेट्स को इस्तेमाल किया जाने लगा है, जिनको तेजस राजधानी एक्सप्रेस भी कहते हैं। अब इन सबके बाद एंट्री होती है Vande Bharat की, जो प्रेजेंटली देश की फास्टेस्ट ट्रेन है, एक सौ साठ किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम ऑपरेशनल स्पीड के साथ। बढ़ती इकॉनमी के साथ लोगों को और फास्टर मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत पड़ रही थी, जहां प्रेजेंट ट्रैक्स में नई ट्रेन्स दो सौ किलोमीटर पर आवर से तेज़ नहीं दौड़ सकती, स्टीपर ग्रेड्स और टाइटर कर्व्स होने की वजह से। हाई स्पीड ट्रेन्स के लिए नए ट्रैक्स बिछाने पड़ेंगे जो पूरी तरह से ग्रेड सेपरेटेड भी हों। इसके अलावा रेलवेज के कई ट्रेन सेट्स पुराने हो गए थे, जिनमें फैसिलिटीज भी आउटडेटेड हो गई। साथ में एयर ट्रैवल की पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, खासकर लॉन्ग डिस्टेंस जर्नीज के लिए। इनसे कम्पीट करने के लिए रेलवेज को मॉडर्नाइज करना जरूरी साबित हो गया। दो हज़ार सोलह में गवर्नमेंट फॉरेन से semi high speed train import करने का सोच रही थी। तभी सुधांशु मनी, जो integral coach factory I C F के जनरल मैनेजर थे, तो उन्होंने सजेस्ट किया इसे देश में ही इंडिजिनस टेक्नोलॉजी से बनाने के लिए। उन्होंने गवर्नमेंट को एक प्रपोजल दिया, जबकि देश में गतिमान एक्सप्रेस भी उसी साल आई थी, मगर उनके हिसाब से india इससे भी एडवांस ट्रेन बना सकता था। एक्सेप्ट होने के बाद आई सी एफ ने इस पर काम शुरू किया। पहले इसे डिजाइन करके आई सी एफ की चेन्नई फैक्ट्री में इसकी मैन्युफैक्चरिंग शुरू हुई। ये फैक्ट्री indian railways का एक मेन प्रोडक्शन यूनिट है जो कई टाइप्स के कोचेस बनाने का काम करता है। और अब Vande Bharat लॉन्च होने के बाद ये देश की पहली indigenously developed semi high speed train भी बन गई। नाइनटीन फिफ्टी फाइव में एस्टैब्लिश्ड आई सी एफ ने रेलवेज की मॉडर्नाइजेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है और आगे भी कर रहा है। Vande Bharat एक्सप्रेस की डिजाइन और टेक्नोलॉजी ने इसमें नए स्टैंडर्ड सेट किए। न सिर्फ ये एक फास्टर ट्रेन है, बल्कि इसमें passenger कंफर्ट, सेफ्टी और सस्टेनेबिलिटी पर भी ध्यान दिया गया है। Vande Bharat की सफलता ने दिखाया कि भारत में भी टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन और इंडिजिनस मैन्युफैक्चरिंग की कैपेबिलिटी है। ट्रेन के कोचेस लाइट वेट एल्यूमिनियम से बने हैं। एरोडायनामिक डिजाइन ड्रैग को कम करने में और हायर स्पीड अचीव करने में मदद करता है। पंद्रह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को इसने अपना पहला सफर पूरा किया, न्यू delhi से वाराणसी के बीच सात सौ उनसठ किलोमीटर। दो टाइप के ट्रेन सेट्स इस्तेमाल होते हैं Vande Bharat में, एक सोलह कोच के और एक आठ कोच वाले। सोलह कोचेस वाली में दो एग्जीक्यूटिव क्लास और चौदह इकोनॉमिक क्लास कोचेस, जिसमें एक हज़ार एक सौ अट्ठाईस पैसेंजर्स आ सकते हैं, और आठ कोचेस वाली में एक एग्जीक्यूटिव और सात इकोनॉमी, जिसमें पाँच सौ तीस पैसेंजर्स आते हैं। ये एक ई एम यू यानी इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनिट ट्रेन है, तो इसमें अलग से कोई लोकोमोटिव नहीं होता, बल्कि पावर डिस्ट्रीब्यूशन पूरे ट्रेन में होती है। कुछ कोचेस के व्हील्स ही थ्रस्ट जनरेट कर सकते हैं, जिनको मोटर कोचेस भी कहते हैं, तो ट्रेन का एक्सेलरेशन और डिसेलरेशन दोनों ही बेटर हो पाते हैं इससे। अब तक टोटल पचपन Vande Bharat ट्रेन सेट्स बन चुके हैं, जिसमें से इक्यावन सर्विस में है और दो बैकअप के लिए। इसमें से लॉन्गेस्ट रूट न्यू delhi से वाराणसी के बीच ही है, सात सौ उनसठ किलोमीटर, जिसमें आठ घंटे लगते हैं। दो हज़ार चौबीस में Vande Bharat स्लीपर ट्रेन्स भी लॉन्च की जाएंगी लंबे रूट्स के लिए, जो अभी अंडर प्रोडक्शन है। अब ये कई ज़्यादा रूट्स में भी यूज़ होने लगी है। शॉर्ट डिस्टेंस के लिए ये धीरे धीरे शताब्दी को रिप्लेस कर देगी और लंबे डिस्टेंस के लिए राजधानी को। दो हज़ार सैंतालीस तक चार हज़ार पाँच सौ Vande Bharat ट्रेन सेट्स बनाने का भी प्लान है indian railways का, जो कि आज इक्यावन है। इसके अलावा भी हाई स्पीड rail के ऊपर तेज़ी से काम चल रहा है देश की पहली बुलेट ट्रेन पर। ये एक एम्बिशियस project है mumbai से अहमदाबाद के बीच पाँच सौ नौ किलोमीटर लंबा, जिसमें ट्रेन तीन सौ बीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ पाएंगी। रूट मोस्टली एलिवेटेड होगा कुछ अंडरग्राउंड सेक्शंस के साथ, और जापान की शिंकानसेन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा ट्रेन्स में। बुलेट ट्रेन के बारे में और जानने के लिए स्क्रीन पर दिए गए कार्ड पर क्लिक करें। ऐसी और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।